आप सबका स्वागत है टेक्नोलॉजी के मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट में और आपका भी इसमें बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है क्योंकि यहाँ पे बात करी जा रही है 80 लाख नौकरियों की और वो भी 5G इंफ्रास्ट्रक्चर पे। क्या सच में रियली कि बहुत लोगों की लाइफ चेंज करके रख देगा 5G network? तो यस, क्योंकि यहाँ पे स्किल पीपल्स की ज़रूरत होगी और उसके लिए आपको ज़्यादा लंबा वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि 2050 या 2045 तक, मात्र 2025 तक ये मेन रिक्वायरमेंट होगी। रियली मच अमेजिंग 5G पे आपको सिर्फ स्पीड अच्छी नहीं देखने के लिए मिलती, यहाँ पे जॉब क्रिएशन भी आपको बहुत अच्छा देखने के लिए मिलता है। जैसे कि हम बात करें, सर्वे किया गया है अराउंड 246 कंपनियों का एज पर रिपोर्ट, और वहाँ पे जॉब की जो रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा हाइक है। और यहाँ पे नेटवर्किंग की बात करें, IT की बात करें तो सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है क्योंकि ये एक न्यूली फील्ड है और बात की जाए तो तब आप किसी भी ओपन फील्ड में वर्क करते हैं तो वहाँ पे जॉब क्रिएशन बहुत ज़्यादा मच रिक्वायरमेंट होती है। और सबसे ज़्यादा बड़ी चीज़ हमें ये देखने के लिए मिलती है, मतलब फर्स्ट ईयर में ही 5G implementation में इंक्रीमेंट जो है जॉब को लेके वो 61% से लेके 80%, मतलब 61% से लेके 80% जॉब रिक्वायरमेंट हाइक होने वाली है। और ये पूरी तरीके से न्यूली ओपन फील्ड है और आपको एक न्यू अपॉर्चुनिटी मिलती है ओपन फील्ड में वर्क करने के लिए। और साथ में हम ये भी कह सकते हैं कि India के लिए भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि तब यहाँ पे जॉब क्रिएशन हो रही है, सबसे ज़्यादा लोकल बंदों को फ़ायदा होने वाला है। तो अब बात करी जाए तो क्या मच इफेक्ट पड़ेगा एआई के आने से? एआई सिर्फ आपकी ऑनलाइन हेल्प कर सकता है, आपको बता सकता है कैसे वर्क करना है, लेकिन वो निकल के बाहर फाइबर नहीं जोड़ सकता या टावर को चेक नहीं कर सकता या इक्विपमेंट को खोल के टाका नहीं लगा सकता। सबसे बड़ी दिक्कत यही है क्योंकि वहाँ पे एक प्रॉपर स्किल वर्कर चाहिए या इंजीनियर चाहिए जिसकी सहायता से चेक किया जाए कि जैसे कि बहुत ज़्यादा इक्विपमेंट बेस पूरा 5G network है और पूरा फाइबर पे वर्क करता है, तो मतलब यह है कि बहुत ज़्यादा एरर होने की भी चांसेस होते हैं क्योंकि ये पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स बेस 5G network है जिसमें कि हाई रिक्वायरमेंट जॉब की रिक्वायरमेंट 24 आवर्स रहती है। जैसे कि एरर फिक्स करना, चेक करना, इंस्टॉलेशन, रिप्ले, रिप्लेसमेंट, नेटवर्क मैनेजमेंट करना, स्मॉल स्ट्रीट बैंड्स को चेक करना, रिप्लेस करना, ठीक करना। और बात करी जाए तो ये विदाउट प्रॉपर स्किल इंजीनियर के पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये तो सिर्फ हो गए कि टेलीकॉम ऑपरेटर के तरफ से, लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो क्योंकि ये जो फील्ड जिस तरीके से उठता हुआ चला जा रहा है, तो एजुकेशन के मामले में बात करें तो गेमिंग के मामले में, मतलब यहाँ पे क्लाउडिंग भी आ जाती है बीच में, कि उसे मैनेज करने के लिए प्रॉपर इंजीनियर चाहिए। बात करी जाए तो एजुकेशन को हर स्कूल आज की डेट में आपने देखा होगा कि ऑनलाइन सर्विस प्रोवाइड करवाता है, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा छोटा स्केल है। जैसे जैसे 5G network सबके पास आता रहेगा हाई क्वालिटी, क्योंकि यहाँ पे बात करी जा रही है वन जी पी एस की, पाँच सौ एम बी पी एस की स्पीड आपको मिल रही है, तो आप फोर के में एटलीस्ट देखना पसंद करेंगे। तब वहाँ पे तो आपको हाई रिक्वायरमेंट, क्योंकि ये पूरा फाइबराइज है तो हर कोई जाके उंगली नहीं कर सकता कि यार राउटर से तार निकालो, ईथरनेट कौन सी टूटती है। लेकिन फाइबर के साथ ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। विदाउट प्रॉपर स्किल इंजीनियर या हम बात करें पीपल के, पॉसिबल नहीं है कि आप किसी भी तरीके से नेटवर्क को मैनेज कर सकें। तो यहाँ पे एक नई अपॉर्चुनिटी खुल के आती है। और बात करी जाए तो एआई बस कोडिंग में हेल्प कर सकता है और कोई भी डायग्नोज है उसे ठीक कर सकता है और जवाब दे सकता है, लेकिन वो निकल के बाहर सॉल्व नहीं कर सकता प्रॉब्लम को, उसके लिए लोगों की रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पे 5G के साथ आपका भी फ़ायदा और साथ में बात करी जाए तो जॉब क्रिएशन भी 80 लाख, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है कि जिससे कि ऑल इंडिया आपको लेवल पे जॉब देखने के लिए मिलेंगे। तो मतलब आप मूड बना रहे हैं तो अब बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है कि आपकी सिटी में भी आपको अब जॉब देखने के लिए मिलेगी, जिस पे कि आपको एक अलग अपॉर्चुनिटी के साथ मल्टीपल फैक्टर भी वर्क करेंगे। ये वीडियो आपको अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।